2 trains from Mumbai leave Delhi at 6am and 6.45am and travel at 100 km per hour and 136 km per hour respectively how many kilometers from Delhi will the 2 trains be together यानि कि Delhi से कितनी दूर जाके बहुत अनों trains मिलेंगी अब देखो ये मैंने क्यों छोड़ वाया था question अभी क्योंकि ये आपका होता है relative speeder question question से आपको एक part clear हो जाएक relative speed का relative speed का विसे दो part होते हैं I will tell you what तो इसमें क्या है कि एक train आपके निकली है 6 बजे और एक train आपके निकली है 6.45 ठीक है इसका मतलब एक train late निकली है एक train जल्दी निकली है जो train जल्दी निकली है उसका हम देख लेते हैं आपे speed कितनी है उसकी speed हमें दे रखी है 100 km per hour पर आवर और जो बाद में निकली है उसकी स्पीड जादा है वो है 136 किलोमीटर पर आवर अब देखो आपको बस यह देखना है कि यह ट्रेन क्योंकि पहले निकल चुकी है इसका मतलब जब यह ट्रेन शुरू करेगी तब आलड़ी यह ट्रेन कुछ रसंस कवर कर चुकी अब कर थ्री फोर्थ आवर होता है और आपका डिसंस वह स्पीड इंट टाइम यह आपका टाइम हो गया स्पीड कितनी है सौ की स्पीड है ठीक है तो यह आपका हो जाएगा तीन सो बाई चार या फिर देख सो बाई दो या तीव तो यानिकि 75 किलो मीटर तो जो आपकी प अल्री कवर हो चुका है जब इस ट्रेन ने शुरू किया है यानि कि इस ट्रेन को यह 75 किलो मीटर कवर करने पड़ेंगे तब जाके वह कहीं पर इसके बराबर आपाएगे और यह दोनों मेल पाएगे अब क्यूंकि इसकी स्पीड जाद है तो हमें पता है कि वह कवर कर ले रिलेटिव स्पीड कितनी है इनकी रिलेटिव स्पीड केवल 36 है यानि कि 136-100 ठीक है 136-100 क्यूंकि दोनों ट्रेन साथ में जा रही है मैंने बोला था है रिलेटिव स्पीड के दो पार्ट होते है दो पार्ट मतलब दूसरा पार्ट यह है कि अगर दो ट्रेन सामने सामने आ रही हैं दोनों मिलने वारी ये भी question करेंगे हम अभी ठीक है इसका भी question है आगे मैं आपको बताऊंगा आएंगे उसके उपर अगर दो train एक साथ आ रही है मतलब उनकी speeds add हो रही है यानि कि अगर एक train आ रही है 100 पे और एक आ रही है 50 पे तो इनकी relative speed देड़ सो हो जाती है ये चीज़ याद रखना है इसको हम आगे apply करेंगे समझेंगे इसका exactly मतलब क्या है लेकिन जब साथ में आपका add हो जाएगा and जब दो trains साथ में चल रही है एक साथ तो आपका हो जाएगा 136-100 यानि कि relative speed कितनी है यानि कि देखो यार दोनों ये भी चल रही है 100 पे ये भ चल रही है उससे तो यानि कि relatively 36 का इन में बस difference है अब हमें ये distance कवर करना है इस वाली train को time कि कितने time में ये distance कवर होगा time कैसे निकलता है time is equal to distance ये distance जो में कवर करना है इस train को relative speed कितनी है 36 की speed है यानि कि extra 36 की speed है उसके उपर इसको 75 km कवर करने है आई होप समझना रहोगा रिलेटिव स्पीड एक बहुत ही इंपोर्टन इसको भूलना मत इसका हम बात करेंगे जो मैं आपको बताया इसकेंड वाला केस बट इस बेरी इंपोर्टन सो 75 डिवाइड भाइड थर्टी सिक्स हो गया अपका अपका अब जो क्वेशन में पूचा कि हमसे यह नहीं पूचा यह तो हमने निकाल आई है हमारे काम भी आएगा उसने हमसे पूचा कितने डिस्टेंस के बाद जाके यह द इसने डिस्टेंस निकालना है डिस्टेंस में हमारे पास टाइम तो है 75 बाइट थर्टी सिक्स ठीक है स्पीड क्या है स्पीड आएगी आपकी यहांपे 136 समझाता हूँ क्यों क्यूंकि देखो इस train को कवर करनी है हम सेगेंड ट्रें यह बात कर रहे हैं कि जो जो तेज च करने पड़ेगी second train की क्यूंकि 136 km per hour की speed पे इस time के अंदर अंदर कितने distance पे यह कबर हो पाएगा यह हम निकाल रहे हैं अगर यह चीज आपको clear ना हो तो एक बर rewind करना दुबारा से पूरा question सुनना ठीक है हमने किया किया इसके अंदर simple चीजा में distance निकालना है speed into time किया है तो आपका हो जाएगा 136 into 75 by 36 इसको आप करोगे तो आपका answer इस case में आ जाएगा answer in this case will be 283.33 km यह आपका option number कौन सा है option है आपका C 283.33 km यानि कि इतने distance पर जाके यह वाली train इसको overtake कर पाएगी ठीक है हमें distance निकालना था time हमने निकाला यह time निकालना बहुत important है यह आपको आना चाहिए यह निकाल पाऊगे तो आपका यह equation solve नहीं होगी ठीक है so I hope relative speed आपको clear हुआ होगा relative speed भी एक थोड़ा सा comparatively complex concept है इसलिए मैंने पार्ट टुक ले छोड़ा हुआ था उसको and I hope लेकिन आपको अब यह ची समझ में आ गई होगी और नहीं आए तो रवाइट इन दुबारा देखना आपको समझ में आ जाएगा and we'll do one more question on speed आपको और लिएब जाएगा जब दोह ट्रेन साथ में आ रही है यानि कि एक दूसरे को you know head on से सामने आ रही है तब कैसे करना होता है तब आपका same रहता है बस आपका यह जो हमने यह पर minus किया है आपकी जो speeds है यानि कि 6-6 speed हमने निका लिए उसके समझ में आड जाती है देख नहीं कैसे आगे बढ़ते हैं लोनावला एंग हंडाला टू सेटेशन चेह सो खिलो मीटर अपार्ट अट्रें स्टार्स फूर्ड आपको जोए लोनावला और चांडाला से आ रही है एक आरही है इस तरफ एक आरही है इस तरफ ठीक है अब हम देख लेते हैं यह इन तरह दो आवर्स यानिकी दो घंटे चली है यह इसका मतलब पचास किलो मीटर पर आपका 50 किलो मेटर कवर कर चुकिया अलड़ी कितना बचा 550 किलो मिटर बचा है कि वल देखते हैं आगे बोल रहा है तो अब कब जाके वो मिलेंगी अगेन आपको डिसन्स बताना है बट इसके अंदर एक आपका चीज और है आपको यह इसके आपके बीच में कि पहले आपकी होगी रिलेटिव स्पीड आपकी होगी पच्चिस प्लस 35 यानि कि हो गया आपका 60 km per hour अब देखो चीज़ है 60 km per hour की speed में को कितना इनको यह 550 कवर करना है because 550 पर ही आ के मिल रही है 50 हमने भी साइड रखा हुआ है तो 550 हम पहले टाइम निकाल रहे कितना इनको टाइम लगेगा मिलने में यानि कि टाइम इनको लगेगा 550 km time is equal to distance upon speed speed यहां पर इस case में instead of minus होने के आपके add होई है ठीक है 60 हो गया तो यह आपका हो जाएगा 55 by 6 hour यह आपका time निकल के आगया ठीक है अब उसने हमसे पूचा किया है कि लोनावला से कितना दूर यह दोनों train मिलेंगे यानि में भी यहां पर कहीं मिलती होंगी कि M के उपर M तक मिलने का जो time है वह में पता है कितना है लेकिन हमें exactly नहीं कि यह distance कितना है हमें अगर यह distance निकालना है तो हमें चाहिए होगा इस train की speed जो कि यहां से आ रही है यानि कि 25 distance is equal to speed इसकी speed into time किता लग रहा है है तो बहुत ही important little speed okay so 25 into 55 by 6 इससे आपका आ जाएगा कि इतना distance कितना है यानि कि यह जो train आ रही है speed पर उसको इस time में मिलने में meeting point पर आने में उसको लगते है इतना distance कवर करती है वो यह आपका d आ जाएगा 25 into 55 divided by 6 है ठीक है एंड इसके अंदर क्योंकि इसने पूचा है लो नावला से कितनी दूर मिली लो नावला से अगर वो यहां पर मिलती है तो यह जो distance आएगा यह तो केवल इसका आएगा इसमें आप plus 50 भी करो गई यह वाला ठीक है बहुत ही important question है बहुत ही अच्छा question है इसको अपने हैं आप आप सॉल बढ आपका एंसर आजाएगा और जेक एक अच्छेकट इन दौच तवन आपको अप्षिट्ट इसकेस में है 279.166 किलो मेंटर थीक है तो आपका 279.166 किलो मिटर इस यह जो आन्सर अगा अगा इस अवरी इंपोर्टर्ट नाष्ट बॉशन में now we'll move for the next question to watch the complete video log on to www.myprepway.com head over to the course list click on entrance prep course scroll down and choose your course click on buy now enter your details and proceed to check out once you make the purchase you will be able to see all the upcoming and the already uploaded videos head over to any video and start your preparation new videos are added every day from monday to friday all the chapters of quants logical reasoning and verbal ability will be taught by me we will be starting from the basics and will go up until the advanced so that you are well prepared for all your bba entrances after class 12th including ipmat zipmat dujat and pad through this one comprehensive course in this course you are also provided with five ipmat indoor current pattern mock test created by me and 15 small 10 minutes topic wise test if you wish to buy more of these mock tests you can head over to the mock test series click on my prep mocks and you will be taken to the page where you can find all the mocks that are available you can buy all of these mocks at once by clicking on the unlock test or the subscribe button once done you will get access to more than 150 mocks of all leading bba entrances including cuet dujat ihm i am indore i am rotak zipmat and pad and other sectional and topic wise test click on take test here you can solve all the questions in an exam like environment after submitting you can get detailed solutions of all the questions so head over to www.myprep.com and enroll with us today i am excited to see you on the other side